Hello students, welcome to justmathsejee. तो स्टूडेंट्स, jee main के solution series में हम लोग पहुंच चुके हैं co-ordinate geometry के क्वेश्चन नंबर 5 पे। तो क्वेश्चन नंबर 4 तक डिस्कस कर चुके हैं। तो जो स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं, मैं उन्हें बता दूं कि स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो है jee main previous year question के solution series का एक पार्ट है, जिसमें कि हम लोग co-ordinate geometry के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। और आज हम लोग co-ordinate geometry के क्वेश्चन नंबर 5 पे आ चुके हैं, जो सवाल J A I triple E 2008 में आया हुआ है। ये जो सवाल है ए I triple E जो आप लिखा हुआ है, शायद बच्चे आपको ये मालूम नहीं होगा। मैं आपको बता दूं कि जो अभी jee main करके जो एग्ज़ाम होती है वो 2012 तक इसी एग्ज़ाम का नाम था ए I triple E, ठीक है, all India engineering entrance examination. Okay, तो नाउ अब हम लोग करने वाले हैं इस 2008 का सवाल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 तक डिस्कस कर चुके हैं। तो जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं वो लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, 2D geometry के playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, ठीक है। वहाँ जाइए और जाके आप पहले क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 4 तक डिस्कस कीजिए, <laughs> मतलब सॉल्व कीजिए, डिस्कस मत कीजिए, सॉल्व कीजिए। और ये पहले तो क्वेश्चन नंबर 5 देख लो कैसे होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इस सवाल से मैं आपको कुछ, अ, रिवाइज करवाने का के लिए ये सवाल लिया हूँ, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, तो बहुत स्टूडेंट तो ओरली बता रहे होंगे, जिनका भी co-ordinate geometry अच्छा होगा ये सवाल वो स्टूडेंट्स ओरली बता रहे होंगे, ठीक है। ओरली मतलब सिंपल मन में ही सॉल्व कर रहे होंगे। तो देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि a par-, a parabola has origin as its focus. मतलब क्या कह रहा है, एक पैराबोला है जिसका फोकस क्या है, ओरिजिन है। तो देखो, अच्छा मान लेते हैं कि ये वाई एक्सिस हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया, ओरिजिन इसका क्या है, फोकस है। तो ओरिजिन अगर फोकस है तो या तो अपवर्ड या डाउनवर्ड या राइट से या लेफ्ट से होगा। लेकिन x equal to 2 क्या दिया हुआ है, इसका डायरेक्ट्रिक्स दिया हुआ है। तो x equal to 2 एक लाइन है, इस लाइन का इक्वेशन क्या मान लो, x equal to 2 मान लो। ये क्या है, डायरेक्ट्रिक्स है। x equal to 2 क्या है, डायरेक्ट्रिक्स है। तो पैराबोला क्या होता है, डायरेक्ट्रिक्स। जैसे आप लोग मुझे देख रहे हो अभी, तो आप डायरेक्ट्रिक्स हो तो मैं आपकी तरफ नहीं देखूंगा, इधर देखूंगा। मतलब जिस तरफ डायरेक्ट्रिक्स होता है ना उसके अपोजिट में क्या होता है, पैराबोला ओपन रहता है, है ना। तो अगर ये क्या है, ये क्या है, डायरेक्ट्रिक्स है, तो पैराबोला किधर ओपन होगा, माउथ पैराबोला किधर ओपन होगा, माइनस एक्स एक्सिस की तरफ, ठीक है। ये एक्स एक्सिस है, है ना, एक्स डैश, ये वाई एक्सिस है, है ना, वाई वाई डैश, ठीक है। इधर क्या है, प्लस एक्स है, minus x, plus Y, minus Y, ठीक है। तो पैराबोला कुछ इसका ऐसा होगा, ओके, ठीक है। ये जो ओरिजिन है ना, ये क्या है, फोकस है। ये क्या है, पैराबोला का फोकस है, ओके सर। अब देखो, अब डायरेक्ट्रिक्स है ये, हम जानते हैं अपने को पूछ क्या रहा है, वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट पूछ रहा है। देखो यहाँ से नहीं कंसेप्ट याद रखिएगा, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, टू कॉमा जीरो है, ठीक है, ओके। ये फोकस है और ये क्या है, वर्टेक्स है। तो यहाँ से एक चीज़ ध्यान रखिएगा, क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पे देखो, चलो लिख लो, ध्यान रखना है, याद रखिएगा, ये जो वर्टेक्स होता है ना, फोकस और डायरेक्ट्रिक्स का मिड पॉइंट होता है। जो वर्टेक्स होता है, vertex <coughs> sorry is the Mid point of focus and directrix, ठीक है, ओके, आई बात समझ में। तो वर्टेक्स क्या होता है, पैराबोला के केस में जो वर्टेक्स होता है, ठीक है, पैराबोला के केस में जो वर्टेक्स होता है वो फोकस और डायरेक्ट्रिक्स का क्या होता है, मिड पॉइंट होता है। तो वही लिखा हूँ मैं, vertex is the mid point of focus and directrix. Vertex parabola के केस में स्टूडेंट्स जो वर्टेक्स होता है वो फोकस और डायरेक्ट्रिक्स का मिड पॉइंट होता है। तो फोकस का कोऑर्डिनेट क्या है, जीरो कॉमा जीरो। तो आप मुझे बताइए अगर ये मिड पॉइंट है तो यहाँ से यहाँ डिस्टेंस टू है तो ये क्या होगा, वन होगा, और एक्स एक्सिस पे तो जीरो होगा। तो वर्टेक्स क्या आ गया, वन कॉमा जीरो आ गया। यहाँ से वर्टेक्स क्या हो जाएगा, वन कॉमा जीरो। क्यों? क्योंकि वर्टेक्स क्या है, मिड पॉइंट है। तो इस सवाल से क्या रिवाइज हो गया, vertex is the mid point of focus and जो डायरेक्ट्रिक्स। फोकस और डायरेक्ट्रिक्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना उसका हाफ होता है फोकस और वर्टेक्स, और उसका हाफ होता है वर्टेक्स और डायरेक्ट्रिक्स के बीच का डिस्टेंस। तो हमने क्या सीखा, फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, vertex is the mid point of focus and directrix. Okay, तो हो गया ये सवाल। वर्टेक्स क्या आ गया, वन कॉमा जीरो। तो देखो वन कॉमा जीरो, हाँ answer C, C for Chandigarh is the correct answer. ठीक है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर सिक्स के साथ। तो जो बच्चे फर्स्ट टाइम आए थे वो लिंक डिस्क्रिप्शन में डला हुआ है, क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर आप प्रैक्टिस कीजिए, जरूर आपको फ़ायदा होगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आप प्रैक्टिस करके रखिएगा। ओके बाय, जय हिंद।